और आज तो पूरा एक सुनेहरे कर और अमरेक्तार को गरफ पड़ा है तो मैं कैसे पीछे छूप सकती है आप सोच रहे होंगे एक दिवार गोल कैसे सकती है तिवारों के तो काम होते हैं बस पर सच यह है कि आज मेरी देश के हर शक्स को आवास आए जो अब तक सिर्फ सुनने को मुझबूर थे मेरी जैसी पूंगी दिवार को थे ऐसा नहीं कि सुनहरा समय मेरी मात भूमे ने पहवी बात देखा मेरा हारत तो हमेशा से सोने कुचडिया कहलाता और एक हिबादे कई स्वरणिम्काल देखता रहा है अब मेरी जैन को के भी देख लीजे जैन को कि सुनहरे समय मेरा जैन हुआ था उस वक्त मेरे आसपास छेनी खतोडी संत तराशों पथर कटों की ठक ठक ताल और संत कव्यों के शेहत से सुछा उस रस्धार को बहाने वाले पूरे भारत भरसे अनेकों कव्यों इन भक्त कव्यों में कोई हिंदू था पुई मुसल्मान कोई सीफी कोई शैव कोई शैव कोई बैसन सबकी आराधियों अलग अलग भाशा अलग पर सबकी भुक्ति में एक ही करना एक ही प्राम एक ही उनकार के दर्शल सारे देश को हो गएगा यहीं तो दिखता है हमारे देश के तुहारे में जर एक ही दर एक ही नहीं है जैसे मक्रा सज्टाथी पर खेलाते हैं अलग अलग उप्साराद इस लाम किने को बनबाया था मुतर श्रहेंशा शार जहान बलुए पत्रों से मुझे गड़ा गया और इस मजबूती से कि 400 साल बाद आज की मुझे खिलाना ना मुम्किन ही बिल्कुल उसी तरह जैसे है मेरे देश के विचार सिद्धान उसुर असल में भारत सिर्फ एक देश नहीं है भारत नाम है एक सुच है मुझे बनाने वाले मुगन तो हिंदुस्तान में महमान बन कराए थे पर फिर यहीं के होकर रहे भारत ने तो हमेशा हर विश्वास हर विचार की लोगों को अपना समझ करके रहे और कहा है आतिती देवों का मगर उससे भी बहुत पहले भारत ने कई स्वरने यूग देखे था जैसे था हमारी देश का वैदिक यूग सरित सरस्वति नदी केती मैठे जब रिशिमुनी गंधी समिधा अगरी आवुति और यज्या तपस्या खर हुए सब प्रज्या रचनि नगीवो एद पुरा रिगप अथर्वय जुर्प और साम शोध्र किये सब जीवन तत्वा खोज निकला प्रकृति का सत्वा जीवात्म परमात्मा है एक माया ब्रह्म से लगी अनेक आत्मा जड़ अमदु अच्वेद अन्दियनंत अखंड अवेदू वेदों को रचने वाले इन रिश्यों ने दुनिया को जीवात्मा आत्मा परमात्मा के जिस एके की बात हमें सिखाई थे उसी को स्वी प्रिश्न में धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्र की यूटुब भूने में अज्यों पर समयता जैसे बुराने कपड़ों को उतार कर मनुष्य नए कपड़े पहन लेता है उसी प्रकार आत्मा भी बुराने शरील को द्याद कर नया शरील धार्फ करती है इस आत्मा को ना तो शस्त्र काड़ सकता है और ना आग इसे जला सकती है ना इसे पाने भीगा सकता है और ना ही हवा उसे सुखा सकती है तब से आज तक आत्मा की संस्कृती ही भाते संस्कृती की आत्मा है और ओम की ध्वनी उस परंग्रम का स्वरित आज सरस्वती भले ही आखों से उचल हो गई है पर नासा के सर्वेक्षन पताते हैं कि सरस्वती अभी तक जीरत है और अब धर्ती के भीधर भीधर बहती है अब देश के शिर्वाट तो उस वेड़ी कि उसे लिपने ही सिंधू के किनारे एक ऐसी संभिता उभरी, निखरी, संभरी जो संसार में कभी भी, कहीं भी नहीं देखी थी उस वक्त के हमारे शहर थी Smart Intelligent Cities This was a wonder world, India 5,000 साल वहले जो बुनियाद सिंधू सरस्वती संभिता के समेटानी गए थी वो आज भी हमारे भारत का आयखार है संस्कृती का ऐसा अखंड, अटूट सिलसिला आपको संसार में कहीं भी नहीं मिलता हमारा देश नई को अपनाते हुए भी कभी पुराने को नहीं भुलाता इसलिए तो कल का भारत आज भी जीवत है अब कल भी रहेगा एक और बड़ी विशेष्टा है मेरे भारत की सत्ती की खोच भारत नाम का अर्थी है यानि प्रकाश और उसकी खोच में अटा कुआ देप्ति प्रकाश यानि सत्ती की खोच में केवल योगी, मुनी, रिशी ही नहीं सुख सुविथा में पहले बढ़े राचा राजकुमार भी किसी से कम नहीं रहे भारत के दार्षनिक मनीशियों, गुरों ने जो आध्थात्मिक मार्ग दिखाया था उसी को ठोस रूप दिया भारत भर में ठेले तमाम राज्यों समराज्यों में दूसरी तरफ ते हमारे अभूत पुर्व वेक्यानिक, गणितग्य, खगोल शास्त्री और वैति हजारों बरस पहले, प्रित्वी की परिथी की सही नाग, मंगल और चंदतर का फासला और धर्ती से सूरी की बराबबर दुनी, सब बिना किसी दूर्वी या उपग्रह का सहाराध्य, केवल अपनी गणित, बीजगणित, जामिती और खगोल ग्यांसे यह उन्ही पुरातंख बोलशास्त्यों से मिले संस्कार कि आज भारत अंतरिक्ष अनवेशन में एक अग्रेल देश है सहस्त्राप्तियों पहले कणादी आदी गुरू थे अनु को बहचानने बाले, फिर ग्यास चले कि नई दुनिया में अनु शक्ती को साधने वाले देशों में हमेशा आगे रहे योग में तन से मन और मन से आध्यात्म के योग के सूत्र ढूणने का रहे थे पतंजली जैसे विशी और आज 21 जून को पूरा विश्ट योग दिवस बनाता है वहीं विद्वान पैति मानव शरीर के छुपे हुए रास और हर बिमारी का इलाज खोच रहे थे सर्चरी की भी शुरुआद इन वैद्यों ने कर डाली थे अब कटे अंगों को जोडने के लिए प्लास्टिक सर्चरी की भी इन भारती वैद्यों से मिली प्रेड़ना ही तो है कि कोवर्ट आप रहे थे